नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। आज का हमारा टॉपिक है how to get Telegram notification for IndiaMart leads. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं IndiaMart और Telegram के बीच में कि जब भी कोई न्यू लीड रिसीव्ड होगी आपको IndiaMart पे, तो ऑटोमेटिकली आप वो लीड का notification मैसेज रिसीव कर सकते हैं Telegram पे। जी हाँ, पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो इधर पर आपको क्या करना है, इधर पर आपको कुछ इस तरीके का ऑटोमेशन बनाना है। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है IndiaMart, एक्शन स्टेप में आपको लेना है Telegram, और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। दोस्तों मजे की बात यह है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले आपको यहाँ पर Telegram वेब ओपन कर लेना आपके ब्राउज़र में, और यहाँ पर आपको IndiaMart का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में। तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, जब भी IndiaMart पे हमको न्यू लीड जनरेट हो तो ऑटोमेटिकली वो लीड का notification as a message received हो जाए हमारे Telegram के ग्रुप पे, Telegram के चैनल पे। ये हमारा कंप्लीट ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप। तो इधर पर हम क्या कर रहे हैं, इधर पर हम Telegram और IndiaMart के बीच में एक integration बना रहे हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। आप भी इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र है तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे, और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ, और आप आ जाएंगे दोस्तों Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पर क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट से यहाँ पर मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ IndiaMart automation, ठीक है। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं ऑटोमेशन फॉर IndiaMart वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर हमको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में सबसे पहले हम चूज़ करेंगे IndiaMart, क्योंकि हमको IndiaMart का कनेक्शन बिल्ड करना है Pabbly Connect के साथ। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ IndiaMart और नीचे से आपको IndiaMart कर लेना है चूज़।
ट्रिगर इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है न्यू लीड्स और फिर आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो इधर पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट IndiaMart अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो IndiaMart का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर हम जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन के साथ, तो यहाँ पर आपको डालना है सी आर एम की। अब ये सी आर एम की कहाँ से मिलेगी, तो इसके लिए आपको यहाँ पर IndiaMart के अकाउंट पर आना है। फिर आपको यहाँ पर जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे और फिर आपको क्लिक करना है अकाउंट सेटिंग्स पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं C R M A P I की यहाँ पर शो रही है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो इधर पर करंट ए पी आई की ऑलरेडी शो रही है क्योंकि मैंने की इधर पर जनरेट करके रखी है। अगर आपने की जनरेट नहीं करी है तो आप जनरेट की वाली बटन पे क्लिक करके इधर से की जनरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस ए पी आई की को मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और सिंपली यहाँ पर सी आर एम की में इसको कर देते हैं पेस्ट और उसके बाद आपको क्लिक करना है सेव वाली बटन पे। और आप इधर पर देख सकते हैं हमारा जो IndiaMart का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब इधर पर लिखा है 24 आवर्स, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, मतलब जो भी लेटेस्ट लीड जनरेट हुई होगी IndiaMart में उसका रेस्पॉन्स हमको कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। तो इधर पर मैं क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर हमको सब्जेक्ट लाइन शो रही है requirement for one K V commercial on grid solar power system. इधर पर यूनिक क्वेरी आईडी शो रही है, स्टेट यहाँ पर शो रहा है मध्य प्रदेश। यहाँ पर हमको लीड्स की डिटेल्स मिल गई हैं, जैसे कि नेम यहाँ पर शो रहा है डेमो यूज़र, मोबाइल नंबर यहाँ पर शो हो रहा है, ईमेल आईडी यहाँ पर मिल गई demo at the rate Pabbly dot com. और इधर पर आप अदर डिटेल्स देख सकते हैं जैसे कि सिटी एड्रेस और इधर पर हमको प्रोडक्ट नेम यहाँ पर शो हो रहा है और क्वेरी मैसेज यहाँ पर शो हो रहा है we want to get grid solar power system for our on site office quantity ten piece. तो दोस्तों हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है और इधर पर हमने लीड का रेस्पॉन्स कैप्चर कर लिया है Pabbly Connect में IndiaMart से। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमको इस पर्टिकुलर लीड का नोटिफिकेशन सेंड करना है Telegram पे। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, एक्शन स्टेप में आएंगे, चूज़ ऐप में आपको इधर पर चूज़ करना है टेलीग्राम बॉट। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ टेलीग्राम और नीचे से आप टेलीग्राम बॉट कर लेंगे चूज़। एक्शन इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है सेंड अ टेक्स्ट मैसेज और रिप्लाई और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट टेलीग्राम बॉट अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो टेलीग्राम का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप इधर पर जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको इधर पर डालना है टोकन। तो टोकन आपको कहाँ से मिलेगा, तो नीचे इन्फॉर्मेशन गिवन है कैसे आपको टोकन जनरेट करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कैसे आप टेलीग्राम वेब में टोकन जनरेट करेंगे। तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ टेलीग्राम पे। इधर पर आपको सर्च करना है bot father. Okay, bot father आप सर्च करेंगे और यहाँ पर आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, मतलब आप इधर पर चैट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फिर आपको इधर पर वेरियस ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि आप इधर पर देख सकते हैं new bot, create a new bot, एडिट योर बॉट्स के लिए आपको ये टाइप करना है। एडिट बॉट्स के लिए यहाँ पर गिवन है, आप क्या क्या इधर पर टाइप कर सकते हैं। इधर पर हमको न्यू बॉट पहले क्रिएट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर हम न्यू बॉट पे क्लिक करते हैं। फिर आप इधर पर देख सकते हैं all right a new bot, how are we going to call it, please choose a name for your bot. तो यहाँ पर आपको आपके बॉट को कोई रैंडम नेम देना है। लेट्स से मैं मेरे बॉट का नाम यहाँ पर रखना चाहता हूँ IndiaMart बॉट, ठीक है। तो यहाँ पर हम डालते हैं IndiaMart, ओके, और इधर पर हम एक नंबर ले लेते हैं, let's say zero zero one bot, okay, alright. तो now let's choose a user name for your bot. तो हमको इधर पर यूज़र नेम रखना है बॉट का, तो इसको हम इधर से करते हैं कॉपी। अब यूज़र नेम में आपको क्या करना है, यूज़र नेम में आपको बस अंडरस्कोर बॉट लगाना है, बाकी का आप जो बॉट का नेम है वो सेम रख सकते हैं। तो इधर पर हम रख लेते हैं IndiaMart zero zero one underscore bot, ठीक है, ऑल राइट, सेंड करते हैं। तो आप इधर पर देख सकते हैं use this token to access the H T T P A P I, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे को टोकन मिल गया है, इस टोकन को मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको टोकन जनरेट करना है और सिंपली यहाँ पर Pabbly Connect में टोकन वाली फील्ड में इसको कर देना है पेस्ट, ठीक है। और उसके बाद आपको इधर पर क्लिक करना है सेव वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं हमारा जो Telegram का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं, chat ID, text message, message thread ID, reply to message ID, disable notification, other fields, ठीक है। तो इधर पर जो रिक्वायर्ड फील्ड है उनको हम अभी इधर पर देखते हैं, बाकी की फील्ड्स आप इधर पर ब्लैंक छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमको इधर पर चैट आईडी देना है। तो चैट आईडी के लिए हमको इधर पर पर्टिकुलर चैनल या ग्रुप की आईडी इधर पर देना है, ठीक है। तो सबसे पहले इधर पर मैं एक ग्रुप क्रिएट करता हूँ जिसकी मदद से यहाँ से मैं चैट आईडी दे पाऊँ। जैसा कि आप इधर पर देख सकते हैं ये है चैट आईडी, ठीक है। तो जिस पर्टिकुलर ग्रुप पे मैं मैसेज सेंड करना चाहता हूँ, रिसीव करना चाहता हूँ, उस पर्टिकुलर ग्रुप की यहाँ पर चैट आईडी में डालता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पर मैं न्यू ग्रुप क्रिएट करता हूँ। तो इधर पर हम जाते हैं न्यू ग्रुप पे, ओके, और ऐड मेंबर्स में यहाँ पर मैं बॉट को ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं मेरे बॉट को सर्च कर लेता हूँ जिसका नाम है IndiaMart zero zero one bot, ठीक है। इसको हमने इधर पर ऐड मेंबर में चूज़ करा और इधर पर मैं मेरे ग्रुप को कोई नाम दे देता हूँ, ठीक है, IndiaMart leads notification, okay, IndiaMart leads notification यहाँ पे ग्रुप का नाम रख रहा हूँ, ओके, ऑलराइट। तो इधर पर हमने एक ग्रुप क्रिएट कर लिया जिसका नाम है IndiaMart Leads notification. अब इधर पर आपको क्या करना है, इधर पर आप देख सकते हैं टू मेंबर्स यहाँ पे शो रहे हैं, एक तो ओनर जिसने ग्रुप क्रिएट करा है और यहाँ पर बॉट भी हमने ऐड करा है। तो आपको इस बॉट को क्या करना है, इस बॉट को प्रमोट टू एडमिन करना है। ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसकी मदद से बॉट को राइट्स मिल जाए यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको प्रमोट टू एडमिन कैसे करूँगा, तो इधर पर आपको क्या करना है, ये चीज़ आपको आपके Telegram मोबाइल एप्लीकेशन से करना है। आपको आपके मोबाइल में Telegram ओपन करना है, Telegram एप्लीकेशन ओपन करना है। उसके बाद जो भी ग्रुप आपने क्रिएट करा है, जैसे कि यहाँ पर मैंने क्रिएट करा है IndiaMart Leads notification, तो ये ग्रुप मेरे को यहाँ पर मेरे फ़ोन में भी शो हो रहा है, ठीक है। तो उसको आपको ओपन करना है, बॉट को होल्ड करके रखना है, उसको प्रमोट टू एडमिन कर देना है, ठीक है।
और आपको इधर पर परमिशन जो जो ग्रांट करना है वो आप इधर पर चूज़ कर लेंगे और टिक वाली बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने मेरे फ़ोन से जैसे ही इधर पर टिक करा, प्रमोट टू एडमिन करा, तो इधर पर ये पर्टिकुलर बॉट एडमिन बन गया, आप इधर पर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टेप आपको इधर पर परफॉर्म करना है। अब ये जो ग्रुप में इधर पर जो यूआरएल में शो रहा है ये है चैट आईडी, इसको इधर पर मैं कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। इसको इतना आपको कॉपी करना है यहाँ से और सिंपली यहाँ पर आप चैट आईडी में इसको कर देंगे पेस्ट, ओके। कुछ इस तरीके से आपको चैट आईडी देना है। उसके बाद आपको इधर पर टेक्स्ट मैसेज में मैसेज ड्राफ्ट करना है, जो मैसेज आप भेजना चाहते हैं आपके टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। तो इधर पर मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है, इसको मैं इधर से कर लेता हूँ कॉपी। आप आपके यूज़ केस के अकॉर्डिंग, आपके अकॉर्डिंग मैसेज को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस मैसेज को कर देता हूँ पेस्ट। यहाँ पर मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करा है, ठीक है। इसके हम इधर पर थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर लेते हैं, ओके। तो हमारा मैसेज किस तरीके से जाएगा, Hello team, we have received a new lead from IndiaMart. Here are the details, name of the lead, email, phone number, please review this information, ठीक है। अब इधर पर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ समझना है जिसको बोलते हैं मैपिंग। इधर पर मैंने जो भी चीज़ मैनुअली टाइप करी है ये हमेशा स्टैटिक रहेगी, मतलब ये जो मैसेज मैंने इधर पर मैनुअली टाइप करा है ये हमेशा स्टैटिक रहेगा। लेकिन इधर पर मैं चाहता हूँ name of the lead, email, phone number, ये डिटेल्स हमेशा चेंज होती जाए। इसको हम इधर पर करेंगे मैप, मतलब यहाँ पर मैं लीड की डिटेल्स मैनुअली टाइप नहीं करूँगा, इधर पर हम मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो हो रहा है। तो इधर से आप लीड की डिटेल्स मैप करेंगे। तो यहाँ पर हमको नेम ऑफ द लीड देना है, तो नेम ऑफ द लीड क्या है, डेमो यूजर। तो इधर पर मैं मैप कर देता हूँ डेमो यूजर, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको डेटा मैप करना है। तो इसको बोलते हैं मैपिंग। अब जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू लीड का रेस्पॉन्स हमको रिसीव्ड होगा वो रेस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इस रेस्पॉन्स की जगह जाएगा, ये वैल्यू चेंज हो जाएंगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, कुछ इस तरीके से आपको डेटा मैप करना है। फिर हम इधर पर ईमेल आईडी भी मैप कर देते हैं लीड की। यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ ईमेल, तो demo at rate Pabbly dot com email I D map कर दी। और उसके बाद हमको फ़ोन नंबर मैप करना है, तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ मोबाइल, ओके। तो ये हमने फ़ोन नंबर भी मैप कर दिया लीड का, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको डेटा मैप करना है। फिर इधर पर आप देख सकते हैं message thread ID, reply to message ID, ये अभी रिक्वायर्ड फील्ड नहीं है, इसको हम अभी ब्लैंक छोड़ रहे हैं, आप इधर पर ऐड कर सकते हैं। डिसेबल नोटिफिकेशन येस नो आप इधर पर रख सकते हैं, disable web page preview yes no रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद पार्से मोड में आप इधर पर आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से H T M L markdown choose कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एच टी एम एल चूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। और फिर हम इधर पर क्लिक करते हैं सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको फ्रॉम आईडी यहाँ पर शो हो रही है, फर्स्ट नेम यहाँ पर शो रहा है IndiaMart zero zero one bot, जो बॉट का नेम है वो यहाँ पर शो रहा है। चैट टाइटल यहाँ पर शो रहा है IndiaMart Leads notification, मतलब जो पर्टिकुलर ग्रुप हमने क्रिएट करा है उसका नेम यहाँ पर शो रहा है, ठीक है। और इधर पर रिजल्ट टेक्स्ट में हमको यहाँ पर मैसेज शो रहा है, जो मैसेज हमने ऊपर ड्राफ्ट करा है, आप इधर पर देख सकते हैं, ठीक है। ये ऐसा कैसा मैसेज हमको टेलीग्राम पे चला गया है। तो जब आपको कुछ इस तरीके का रेस्पॉन्स रिसीव होगा, मतलब आपका ऑटोमेशन सक्सेसफुली वर्क कर रहा है, ये चेक करते हैं टेलीग्राम पे।
और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक न्यू मैसेज रिसीव्ड हो गया है। Hello team, we have received a new lead from IndiaMart, here are the details, name of the lead, demo user, email ID यहाँ पर शो रही है, फ़ोन नंबर में फ़ोन नंबर शो रहा है, प्लीज़ रिव्यू दिस इन्फॉर्मेशन। ठीक है, तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप टेलीग्राम पे ऑटोमेटिकली मैसेज भेज सकते हैं, नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हैं जब भी कोई न्यू लीड जनरेट होगी IndiaMart पे। Pabbly Connect में वापस चलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले समराइज करता हूँ कि इस पूरे ऑटोमेशन में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया IndiaMart, ट्रिगर इवेंट हमने लिया न्यू लीड्स, एक्शन स्टेप में हमने लिया टेलीग्राम बॉट, एक्शन इवेंट हमने लिया सेंड अ टेक्स्ट मैसेज और रिप्लाई, जिसकी मदद से हमने टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन भेज दिया, मैसेज भेज दिया हमारे पर्टिकुलर ग्रुप या चैनल में। दोस्तों इधर पर लिखा है 24 आवर्स, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। मतलब हमारा ऑटोमेशन कैसे वर्क करेगा, जब भी कोई न्यू लीड जनरेट होगी IndiaMart पे 24 आवर्स के अंदर Pabbly Connect चेक करेगा वो लीड को, और अगर इनकेस लीड जनरेट हुई है तो ऑटोमेटिकली वो लीड का मैसेज हमारे टेलीग्राम के ग्रुप पे चला जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप ये टाइम रिड्यूस करवाना चाहते हैं तो आप हमको फोरम पे मेल कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग, और अगर आप ये ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं और इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरी है या फिर कोई डाउट है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।